नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सबका स्पेशल ब्लॉग में। मैं हूं आपका दोस्त पूजा, स्वागत करती हूँ आप सभी के मेरे चैनल पर। तो दोस्तों कैसा है सब, उम्मीद करते हो सभी अच्छे होंगे। ठंड में खास करके अपना और अपने बच्चों का या फिर घर वालों का जरूर ध्यान रखें। और देख सकते हैं हमारे यहाँ पे आज कितना ज़्यादा ठंड पड़ चुकी है, जहाँ पे मैं ना अब तक तो शॉल ओढ़ के काम नहीं कर रही थी, लेकिन आज मुझे शॉल ओढ़ना पड़ा। ठंड की वजह से गला है ना हल्का हल्का सा ख़राब हो जाता है। तो ये थी रात की बर्तन जिसे मैं हमेशा बाहर रखती हूँ, लेकिन आज अंदर रखी थी क्योंकि सुबह जल्दी उठना था, इस वजह से रात को हमेशा लेट सोने की वजह से लेट उठ जाती हूँ, लेकिन आज जल्दी उठी हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे एक दो बर्तन जो है था, तो मैंने यहाँ पे सारे बर्तनों को जो है उठाकर कंप्लीट कर दिया है। लेकिन इसके साथ ही हाथ जो है पूरी तरह से ठंड हो चुका था, ऐसा लग रहा था मतलब तपले या फिर अंदर ही ले आए यहाँ पे हीटर वगैरह, लेकिन यहाँ पे जो है अंदर बच्चे सो रहा है तो इस वजह से कुछ नहीं कर सकते। तो दोस्तों बहुत दिन हो चुका था ये मांसाहारी वगैरह खाते हुए, तो देखते हैं आज क्या बनता है क्या नहीं। आज मेरी इच्छा भी नहीं है। तो यहाँ पर दलिया ख़त्म हो चुका था, तो दलिया में लेके आई जो कि मम्मी लेके आई थी, तो इसे डाल दिया। देख सकते हैं डब्बा बिल्कुल अच्छी तरह से भर चुका है। और आजकल दलिया बहुत कम ही बनाती हूँ क्योंकि बच्चों को कोशिश करती हूँ हेल्दी फूड यानी कि तीन टाइम जो है कुछ भी ठीक तरह से देने का, ताकि उनका पेट भी भर जाए, उसके साथ साथ हेल्थ का भी थोड़ा मतलब हेल्थ भी सही रहे, क्योंकि मेरा बच्चा हमेशा बीमार पड़ता रहता है। और बच्चा है छोटा, बीमार तो पड़ेगा, लेकिन फिर भी कोशिश करना तो अपने हाथ में है। तो यहाँ पे मैं छट रही हूँ बथुआ। तो दोस्तों बथुआ है ना, बथुआ जो बोलते हैं, ऐसे कहा करता है बथुआ में आयरन की मात्रा काफ़ी ज़्यादा पाई जाती है और हेल्थ के लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। तो मैं हरी सब्जियाँ भी भरपूर मात्रा में लाती हूँ और ये जो गट्ठियाँ है ना दस दस रुपये में आती है, तो इसमें कोई इतना ज़्यादा महंगाई वाली बात नहीं है, कम खर्च में भी इंसान हेल्थ का ध्यान रख सकता है।
तो जी मेरी बथुआ जो है यहाँ पे छाट कर बिल्कुल कंप्लीट हो चुकी है। एक्चुअली मैं जैसे बाजार से लेके आती हूँ, जिस दिन टाइम मिलता है ना उस दिन तो फिर भी छाट लेती हूँ। पहली बात तो जिस दिन सामान लेके आते हैं बाजार से उस दिन टाइम ही नहीं मिल पाता, क्योंकि दोनों बच्चे साथ में जाता है तो वो थक जाता है, आने के बाद में उन्हें खाना देकर सुलाना ही होता है। तो इस वजह से है ना मैं उस दिन तो नहीं छाट पाती हूँ और दूसरे दिन सुबह छाट लेती हूँ। अगर उस दिन भी नहीं छाट पाती हूँ तो फिर डायरेक्ट फ्रिज में डाल देती हूँ, जब भी टाइम मिलता है तभी कर लेती हूँ। तो आज मैं सुबह जल्दी उठी हूँ तो मेरे पास बहुत सारा टाइम है, तो मैं सोच रही हूँ हरा धनिया और बथुआ को छाट लूँ। तो फाइनली बथुआ जो है मेरा छट कर बिल्कुल कंप्लीट हो चुके हैं। यहाँ पे छाट रही हूँ हरा धनिया, तो ये बहुत ही पतले वाले हरा धनिया है, इसमें मतलब वो वाली बात नहीं है। कुछ हरा धनिया होता है ना जो बहुत ही मतलब अच्छा होता है, ये इतना खास नहीं है, लेकिन फिर भी छाट के रख रही हूँ। छाट कर अगर स्टोर करूँगी ना तो ये मेरा तो तीन हफ्ता तक चल जाता है, अगर ये एयर टाइट वाले डब्बों में रखती हूँ तो। और नीचे थोड़ा सा कागज़ में बिछा देती हूँ।
तो जी बथुआ और हरा धनिया जो है छाट कर बिल्कुल कंप्लीट हो चुकी है। एक्चुअली एयर टाइट डब्बा जो है ना उसमें इतना ही आ रहा था और इधर है ना काम करते करते है ना अजीब सा लग रहा था। तो देख सकते हैं आधी धनिया को मैंने बाहर रख दिया है, इसमें से आधी का चटनी बना लूँगी और आधी धनिया जो है सब्जी में डालने का काम आ जाएगा, इसलिए इतना सा बाहर छोड़ दिया। और ये जो डंठल दिख रहा है ना आप लोगों को, इसका मैं पीस कर मिक्सर जार में है ना बना लूँगी पराठा, क्योंकि हरा धनिया के डंठल में भी बहुत ही ज़्यादा फ्लेवर होता है और बहुत ही सॉफ्ट होती है, तो ये इतना ज़्यादा हार्ड नहीं है, तो मैं तो नहीं फेंकती हूँ इन चीज़ों को। और ये जो है इनमें आधी सब्जी और आधी चटनी बनाने का काम आ जाएगा। छोटे बच्चे हैं उनके लिए थोड़ा सा चटनी बहुत ही काफ़ी हो जाती है। तो जी धनिया और बथुआ को छाटने में लगभग मुझे एक घंटा लग गया था, तो मैं सोचा क्यों ना खाना बना लूँ, क्योंकि छः बजे पानी आता है और सात बजे तक मैंने यहाँ पे हरी सब्जी वगैरह छाट लिया।
तो यहाँ पे मैं बना रही हूँ दलिया। आज मैं सुबह जो है दलिया बनाने वाली हूँ। बच्चे भी हर रोज़ एक ही चीज़ खा खा के बोर हो जाते हैं। अगर एक ही चीज़ को रोज़ाना देते हैं ना रोटी रोटी तो फिर कहता है रोटी हम नहीं खाएँगे, हमारा पेट भरा हुआ है। पहली बार तो खाता ही नहीं है, छोटू तो बहुत ही बदमाश है। तो यहाँ पे मैंने ले लिया थोड़ा सा फाइबन में पानी, क्योंकि उधर रखी हुई है मेरी बिसलेरी का बोतल। और इसके साथ ही गेहूँ को जो है लगातार चला रही हूँ। और गेहूँ को फ्राई करने के लिए मैंने आज जो है घी का ले लिया था थोड़ा सा टुकड़ा, एक चम्मच घी लिया था जमा हुआ और बोतल में पानी भर दिया, बचा हुआ पानी जो है दलिया में डाल दिया, क्योंकि मैंने दलिया को जो है धीमे गैस पर लगभग चला लिया था दो से चार मिनट तक। उतनी ही देर लगता है भुनने में दलिया को, बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता। तो पानी मैंने डाल दिया। नमकीन दलिया बना रही हूँ, यानी नमक डालकर और कुछ भी नहीं लगूँगी अलग से। तो इसमें मैंने नमक डाल दिया और ढक्कन को बंद कर दिया। अब इसमें आने देती हूँ पाँच से सात सीटियाँ, लेकिन मेरे कुकर खराब है, सीटियाँ तो आएगी नहीं। जैसे ही अगर सीटी आ जाती है बाई चांस गलती से तो कर दूँगी गैस को धीरे और धीमे गैस पर जो है सात मिनट तक पका लूँगी तो मेरा दलिया बन जाएगा। और मेरी आदत हो चुकी है कुकर ख़राब होने की वजह से धीमे गैस पर काम करने की। तो जी देख सकते हैं इतने सारे दूध है ना, एक किलो के करीब है, जो है ना बिल्ली ने मुंह दे दिया, इस वजह से फेंक रही हूँ। या तो दूध नसीब नहीं होता पीने को, और इधर बिल्ली भी ना जाने क्यों पीछे पड़ गया, रोज़ रोज़ घर में कहीं ना कहीं से घुस जाता है। वैसे जगह है नहीं, लेकिन एक कांच है टूटा हुआ, वो टूटे हुए कांच में से अंदर आ जाता है और फिर वो ख़राब कर देते हैं दूध वगैरह। तो बिल्ली के पिया हुआ दूध है ना बिल्कुल ही पीने का मन नहीं करता, दिल गवाही नहीं देता, इस वजह से फेंक ही दिया। और इसके बाद मैं यहाँ पे चढ़ा रही हूँ चावल, क्योंकि मैं तो खाऊंगी चावल और रोटी आज सुबह नहीं बनेगी, आज शाम को बनेगी, क्योंकि अभी मैं खाऊंगी चावल। मैं तो दोनों टाइम चावल ही खाती हूँ। बच्चों के लिए बन रही है दलिया, तो ये लोग एक टाइम दलिया खा लेंगे ना तो दूसरे टाइम फिर कुछ और नहीं खाना पसंद करेंगे। तो इसकी वजह से मैं आज दलिया इस टाइम सुबह बना रही हूँ, ताकि वो लोग दोपहर को या फिर रात को, यानी एक टाइम तो जो है उनको रोटी देना ही देना है। तो मैं यहाँ पे धो रही हूँ चावल, तो फ्लोराइड के पानी से एक बार धोती हूँ, उसके बाद में दूसरे बार जो है मीठा पानी से धो लेती हूँ। तो फाइनली मेरा चावल धुलकर बिल्कुल रेडी हो चुकी है।
तो जी चावल को खाने के लिए आज है ना मेरे पास सब्जी नहीं है। सब्जी का मतलब कि सुबह सुबह बच्चों के लिए रोटी बनती है ना तो सब्जी भी एक ही साथ बन जाती है, लेकिन आज रोटी नहीं बनी तो ऑब्वियसली बात है सब्जी भी नहीं बनेगी और मेरे पास कुछ है भी नहीं। और ये थी सेम फलियाँ जो कि थैली में छिल छाल के काट कूट के तैयार करके रखी थी, लेकिन वो ख़राब हो चुकी है तो फाइनली उसे फेंक दिया, इतना ज़्यादा ख़राब हो गया था। और सब्जी के लिए मैंने यहाँ पे डाल दिया एक आलू और एक टमाटर। इससे है ना मैं जैसे चावल के साथ में चोखा बनाकर खा लूँगी, और मुझे तो आदत भी है और बंगाल वाले बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, तो मैं बंगाली हूँ, मुझे हर तरह की खाना खाने की आदत हो चुकी है। मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता चोखा हो, दाल हो या फिर रोटी हो, कुछ भी हो मैं खा लेती हूँ। बाकी रोटी इतना ज़्यादा अच्छा नहीं लगता, लेकिन फिर भी खाती तो और मेरी ना एक गंदी आदत भी कह सकते हैं या फिर सही आदत कि मैं एक जगह खड़े होकर काम नहीं कर पाती हूँ। जैसे चावल बनता है तो कुछ कर लेती हूँ, चाय बनती है तो कुछ कर लेती हूँ, यानी कंटिन्यू काम करती हूँ, लेकिन फिर भी है ना ना काम होता है, ना दिन कटती है, ना रात कटता है। मतलब पूरी तरह से क्या कहूँ कि वो कहते हैं ना पृथ्वी गोल है, तो मेरे साथ तो, तो यही बात है। तो देखिए जब तक चावल बन रही थी तो मैं आ गई हूँ यहाँ बाथरूम में, सब कुछ दलिया और चावल को धीरे गैस पर करके यहाँ पे बाथरूम में जो सूखे कपड़े थे ना, उन्हें तो फोल्ड करके यहाँ पे रख रही हूँ पहनने के। और जो पहनने का नहीं है उन्हें अलग से रख रही हूँ। तो ये जो है रेगुलर कपड़े हैं, दोनों बच्चों का है, पैंट वगैरह, इनर वगैरह, तो ये तो बाथरूम में ही रहेगा। एक्चुअली मैंने कपड़े धो लिया था सुबह, तो उन कपड़ों को सुखाना है, तो इतना सुबह है ना बाहर जाने की हिम्मत नहीं है, तो इसलिए यहाँ सुखा दूँगी। कम से कम दो घंटे में पानी तो सूख ही जाएगा। सूखेगा नहीं लेकिन पानी तो झर ही जाएगा, क्योंकि जो सिल्की कपड़े होता है ना, सिल्की कपड़ों में से पानी आराम से टपक जाता है अगर थोड़ा सा भी खुला कर देते हैं। और ये है सोनू का पैंट वगैरह, तो सोनू का पैंट भी है ना बहुत मोटे मोटे है, जो सूखने में तीन दिन चार दिन लग जाता है। कड़ाके धूप में भी उसके कपड़े है ना दो दिन में सूखता है, तो सोचिए कितना मोटा है। और यहाँ पे है मेरा पैंट वगैरह, और ये सारे कपड़े मैंने सुबह चार बजे धो लिया है। उठी तो छः बजे थी, लेकिन मैं पानी भरती हूँ, फिर सो जाती हूँ, फिर कुछ करती हूँ, फिर ऐसी मेरा नींद होती है, क्योंकि बच्चे जगते रहते हैं, मैं उठते रहती हूँ, कभी पानी कभी क्या इस तरह से देना पड़ता है, फिर मैं थोड़ा थोड़ा देर नींद ले लेती हूँ, ऐसे मेरा काम चलता रहता है। और ये रोज़ का आदत हो गई है, और अब तो आदत ही ऐसे हो गई है कि मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि तीन चार घंटा कंटिन्यू नींद लूँ या फिर ना लूँ, बस काम करते रहो, चलते रहो, जब नींद आए तो सो जाओ, फिर उठ जाओ, फिर काम करो, फिर सो जाओ, ऐसी कंडीशन है। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने स्वेटर भी धो लिया था, क्योंकि बहुत दिन हो गए बाहर गए हुए और वापस मुझे बाहर जाना है, लेकिन इससे पहले स्वेटर को धो लिया ताकि गंदगी और डस्ट वगैरह से बहुत ज़्यादा मतलब ख़राब हो गया था। इधर सोनू का स्वेटर भी आज मैंने धो दिया है, ताकि उसका भी स्वेटर काफ़ी दिन हो चुका था धोए हुए, और उसके पास पहनने के लिए कुछ भी नहीं है, तो यही सही समय है क्योंकि स्कूल की छुट्टियाँ पड़ी हुई है, तो इस टाइम धोऊंगी तो सही रहेगा। और यहाँ पे देख सकते हैं छोटू की ग्लव्स वगैरह और मोजा वगैरह भी मैंने धो लिया है, यानी सुबह सुबह ना बहुत सारे कपड़े हो गए थे धोने के लिए, जबकि मेरे बाथरूम में पानी आता नहीं है। छः बजे जब भी पानी आता है ना, पानी भर लेती हूँ बाथरूम में, उसके बाद ही उसी पानी से जो है धोना नहाना वगैरह कंप्लीट करना पड़ता है। और फिर भी अगर पानी कम पड़ जाती है ना, तो काली वाली ड्रम है जिसमें मैं पानी भर के रख देती हूँ, उससे सारा काम कंप्लीट कर लेती हूँ।
तो जी मैं तो सुखा रहे थे अंदर कपड़े, लेकिन बाहर से खुशुर फुशुर आवाज़ आ रहा था, तो मैं सोचा कि ये ना कौन है, तो थोड़ा सा झाँक कर देखा तो यहाँ पे दोनों बच्चे है ना खेल रहे थे। तो देखिए छोटू यहीं पे आके खेल रहा था जब से मैं कपड़ा सुखा रही थी।
तो जी कपड़े वगैरह सुखाते सुखाते मुझे लग गया था लगभग आधे घंटे से ज़्यादा ही यहाँ पे आ गई हूँ। आने के बाद में कपड़े का हाथ है तो पहली बार तो धोई थोड़ा सा, उसके बाद में फिर एक भगोना रह गया उसे मांज रही हूँ, और एक चमचा वगैरह जो ताकि एक भी बर्तन जो है सुबह का ना रहे। तो यहाँ पे देख सकते हैं भगोना जो है मांज कर बिल्कुल रेडी हो चुका है। एक्चुअली क्या इसी में कुछ भी कर लूँगी, चाहे दूध हो दलिया हो, इसी में ठंडा कर लूँगी, नहीं तो मुझे दूसरा बर्तन जो है वापस से निकालना पड़ेगा। और बर्तन अगर सुबह सुबह पूरा हो जाता ना, दिन में तो होएगा, लेकिन ये है कि एक बार के लिए काम कंप्लीट हो जाए। तो देख सकते हैं मेरा सिंक है ना इस टाइम पूरी तरह से खाली है, एक भी बर्तन नहीं है सिंक में मांजने के लिए। तो इसी तरह का करके तो रख दिया, लेकिन शाम होते होते आप लोग देखेंगे कि ना इतना ज़्यादा भर चुका है कि उसमें एक चम्मच तक रखने की जगह नहीं है। होता ये है कि बच्चे कुछ भी खाते हैं, चाहे बर्तन अगर नीचे मिल गया ना तो उन बर्तनों से खेल लेता है, जिसकी वजह से ना मुझे ढेर सारे बर्तन मांजने पड़ता है, लेकिन कोई बात नहीं, बचपन एक ही बार आते हैं, कर लें दो बदमाशी, जब होगा तब देखी जाएगी। अभी तो ठीक है, बचपन है, उन्हें भी इंजॉय कर लेते देते हैं। तो दोस्तों इधर मेरे दलिया बन चुका था, दलिया ठंड हो चुका है, उसके साथ ही छोटू को लग गया भूख क्योंकि नौ बज चुकी है। छोटू आ चुका है रसोई में, तो मैं अब निकालूँगी दलिया। तो भगोना मार चुकी हूँ, इधर दूध लेके आई हूँ। पहले तो आधी किलो लाई थी, सोचा आधी किलो चढ़ाऊँ, फिर सोचा एक किलो चढ़ा देती हूँ, अगर कम पड़ेगा तो फिर कौन चढ़ाएगा। और इसी के साथ है ना
छोटू को रसोई से या भेजने के लिए कुछ ना कुछ तो देना पड़ेगा, नहीं तो ये जो है यहाँ से जाने वाला नहीं है। तो ये है मेरा वो डब्बा जिसमें रहता है बहुत सारे चीज़ें बच्चों के खाने का। तो मैंने इसमें से छोटू को दे दिया था थोड़ा सा, वो गोली आता है ना लाल पीले काले जिसमें खट्टा मीठा आता है, वो दे दिया। तो फाइनली वो जा चुका है और मैं काम जो है बहुत ही जल्दी जल्दी कर रही हूँ, क्योंकि दलिया ठंड का मौसम हो चाहे गर्मी का मौसम है तो बहुत ही ज़्यादा टाइम लग जाता है, लेकिन फिर भी ठंड होने में टाइम जो लगेगा वो तो लगेगा। तो मैंने यहाँ पे दूधों को निकाल लिया है और चढ़ा दिया फुल गैस पर ताकि दूध जल्दी से हो जाए। चावल को एक बार चेक कर लिया पका है कि नहीं, क्योंकि कुकर में सीटी नहीं आती, सारे कुकर ख़राब है मेरा। तो चावल पक चुका था। इसी के साथ मैं यहाँ पे लेकर आई हूँ बादाम, यहाँ पे चार पाँच बादाम भिगो दूँगी। ये हर रोज़ नहीं भिगाती हूँ, जिस दिन बच्चों को कुछ भी ड्राई फ्रूट्स वगैरह नहीं देती हूँ या कुछ भी अंडे वगैरह उस दिन भिगाती हूँ। इसमें डाल दिया पानी और कर दिया ढक्कन को बंद, उसे रख दिया साइड में। तो ये बादाम भी मम्मी लेके आई थी, अगर आप लोग मेरी कंटिन्यू वीडियो देखते होंगे तो। तो साथ में मैं यहाँ पे लेके आई हूँ पालक। तो इन पालक को मैंने छाट कर धोकर रख दिया था, इनमें कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। बस ये मैं जिस टाइम हरी सब्जी छाटी थी ना उसके बाद में इन सबको छाट कर तैयार किया था और हाथों हाथ धो लिया था, क्योंकि मुझे आज बनानी थी पराठा बच्चों के लिए, लेकिन वो बिना घी के बनाऊंगी। आप ऐसा भी कह सकते हैं कि है ना पालक की रोटी। तो मैं लगभग है ना हफ्ते में एक बार तो बना ही लेती हूँ ताकि बच्चों को पालक खाने का आदत बनी रहे। तो यहाँ पे मैं है ना इनको बॉयल करने के लिए रख रही हूँ, लेकिन आप सोच रहे होंगे रख रही है बॉयल करने के लिए सजाने की क्या ज़रूरत है, ऐसे डाल दे। एक्चुअली क्या मैं छाट रही हूँ कि ना इनमें कोई पत्ता वापस से मरा हुआ या गला सड़ा तो नहीं निकले, अगर निकल जाए ना तो हाथों हाथ देख के जो है अलग कर दूंगी। इस वजह से उन्हें देख देख कर इतना प्यार से रख रही थी। तो फाइनली वो कंप्लीट हो चुका है और उसे फिर ढक दिया और ढककर जो है दूसरे गैस पर रख दिया, लेकिन उसे अभी नहीं चढ़ाऊँगी, बाद में चढ़ाऊँगी, क्योंकि बच्चे आ चुका है दोबारा से, उन्हें भूख लगी है। तो इस बर्तन में मैंने भर लिया है पानी और उसे रख दिया साइड में। अब मैं दलिया जो है निकाल लूँगी इस भगोने में, उसके बाद में दलिया को ठंड कर लूँगी, जिसे पानी में रखने से है ना जल्दी से ठंड हो जाती है, फिर है ना बच्चों को खिला दूंगी। तो बच्चा भूखा बच्चा अगर रहेगा ना तो सारा दिन चिड़चिड़ा भी रहता है और आपको छोड़ेंगे भी नहीं। साथ ही वो कभी कुछ बोलता है कभी कुछ बोलता है, इस वजह से बच्चों का पेट भरना पहले ज़रूरी है, उसके बाद में सारा काम। और मैं तो यही करती हूँ। और छोटू देखिए फिर भी मांग रहा है कभी क्या कभी क्या, तो मैंने उसे दिखा दिया छोटा वाला डब्बा, क्योंकि डब्बे तीन चार मेरे पास ऐसा ही है। तो जब भी छोटू एक बार चीज़ देने के बाद में मांगता है ना तो उनमें से कोई भी उठा के दे दे दिखा देती हूँ कि उसे थोड़ी पता है कि इस डब्बे में नहीं है, क्योंकि तीनों डब्बे एक सी है, तो उसे ठगा देती हूँ। ऐसे भी कह सकता है कि ना झूठ बोलती हूँ, क्योंकि कोई भी चीज़ अगर बाहर का ज़्यादा खा लेंगे ना तो हो सकता है कुछ नुकसान कर जाए, इसलिए एक लिमिट की कोशिश करती हूँ, क्योंकि अभी मैं अकेली हूँ, मेरा कोई है नहीं, तो।
ऐसी हालत में अगर बच्चों का ध्यान नहीं रखूँगी ना तो हो सकता है मुझे खुद को इसका नुकसान जो है भरना पड़ा है इस वजह से। तो देखिए फाइनली मुझे दोबारा उनको कुछ ना कुछ फिर से देना पड़ा। और ये है चना तो यहाँ पे मैं चना भी रखती हूँ, हर चीज़ थोड़ा थोड़ा रखती हूँ। और ये जो चीज़ें होती है, सारी चीज़ें बच्चों के लिए होता है। तो मैं दस रुपए का चना लेके आई थी कि कभी भी मांगे तो एक बार जो है वो गोलियाँ जो लाल पीली है देने के बाद में चना ही दे देती हूँ या कुछ भी और दे देती हूँ, लेकिन चॉकलेट बिस्किट वगैरह नहीं देती हूँ दोबारा एक बार देने के बाद में।
तो मैं यहाँ पे चने के छिलके को उतार के रख रही हूँ क्योंकि छोटू है ना चने के छिलका समेत ही खा लेता है क्योंकि उसे अभी छिलका नहीं छिलकर खाना आता है। तो थोड़ा सा मैंने छाट लिया है, अगर वो दोबारा सा आ जाएगा ना तो मैं उसे दे दूँगी। लेकिन जी जब तक मैं छाट रही थी चना, ये इधर मेरा दलिया जो है पूरी तरह से जम चुका है और वैसे भी आज थोड़ा गाढ़ा ही बना था, पानी डालने में तो गड़बड़ हो गई। और हाथ का काम है कभी गाढ़ा कभी पतला हो जाता है, परफेक्ट तरीके से हर रोज़ नहीं बन पाता है। तो देख सकते हैं पानी को मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया है और कभी भी इस तरह से होता है ना गाढ़ा तो मैं गर्म पानी बॉईल करने के बाद ही, यानी पानी अच्छे से बॉईल कर लेती हूँ, उसके बाद ही जो है पानी को डाल लेती हूँ। तो फाइनली मैंने मिक्स करने के बाद में पानी में ठंडे होने के लिए रख दिया। और इधर देखिए बच्चे आ चुका है किचन में, कितना ज़्यादा उधम मचा रहा है। एक जने तो बैठा हुआ है और दूसरा खड़ा है, यानी आने जाने के लिए जगह जो है बिल्कुल ही नहीं है। तो यहाँ पे गमले में जैसे पानी के अंदर रखी ना दलिया, तो उसमें से पानी निकल रहा था तो फिर वाइपर मार दिया, पानी तो अंदर गया है, लेकिन अभी फ्रिज में से मैं निकाल रही हूँ। मटर और मक्का, मक्का तो है ना जब उसके पापा थे उसी टाइम लेके आए थे, अभी का मक्का नहीं है ये। और ये जो थैली है ये भी उसका पापा ही लाए थे, जो अभी भी डीप फ्रिज में स्टोर है। और डीप फ्रिज का सामान है ना बहुत ही लंबे समय तक चलता है, ये ख़राब नहीं होता है। तो एक दो चीज़ें उसके पापा के अभी भी बचा हुआ है और ये लास्ट थैली है, उसके बाद में और कुछ भी नहीं है। तो ये दिख रहा है मटर ना, तो ये मटर है फ्रेश मटर जिसे मैंने छील कर डीप फ्रिज में रख दिया था। तो डीप फ्रिज में अगर आप एयर टाइट वाली जो थैली आते हैं ना उसमें रख देंगे तो साल भर तक आपका मटर स्टोर रहती है। तो यहाँ पे थोड़ा सा मटर निकाल लिया, साथ में एक कप जितना मक्का निकाल लिया। पहले मैंने जो थैली निकाला था उसमें मुझे निकालना था मक्का, लेकिन उसमें आ, कुछ और था, बीन्स वगैरह था, तो इस वजह से है ना मैं दोबारा से जो है मक्का के थैली ले आई और मक्का निकाली। और ये दोनों देख सकते हैं कितना ज़्यादा बर्फ़ बन चुकी है। तो जब तक ये नॉर्मल टेम्परेचर पर होगा तब तक मैं बच्चों को खाना खिला लूँगी और उसके बाद में मैं बना लूँगी दोपहर के लिए कुछ ना कुछ। और वो जो दोपहर का नाश्ता होगा ना वो ही रात का काम आ जाएगा, दोबारा से कुछ भी नहीं बनाऊँगी। तो इधर अभी मेरे दलिया ठंडा नहीं हुआ था, लेकिन बाबू वापस से आ चुका था।
तो दोस्तों बहुत देर के इंतज़ार के बाद में फाइनली वो कहते हैं ना मेहनत रंग लाया। मेरे दलिया जो है ठंडा हो चुका था और छोटू बिस्तर में आके कब से बोल रहा है मुझे भूख लगी है भूख लगी है, तो फाइनली मैं आ गई।
लेकिन साथ में मोबाइल भी लेके आई क्योंकि आ, मैं है ना खाना खाते टाइम हल्की देर दिखा लेती हूँ। और इसके अलावा बच्चे मेरे सारे दिन में कभी नहीं देखते, और बच्चा है तो कार्टून पर उनका भी हक है, बनाया उन्हीं के लिए है।
तो दिखाना भी ज़रूरी है, चाहे थोड़ा सा दिखाओ लेकिन दिखाना तो है ही, क्योंकि बाप जब नहीं है उनका तो बाप बनकर थोड़ा सा तो करना ही पड़ेगा। उनका हर ख्वाहिश पूरी करने की कोशिश करूँगी, बस भगवान मेरी तबीयत सलामत रहे, मेरे बच्चा सलामत रहे, उनके तबीयत से सलामत रहे और मुझे कुछ नहीं चाहिए। तो दोस्तों मैं यहाँ पे खिला रही हूँ दोनों बच्चों को खाना, लेकिन सोनू बोल रहा था कि दलिया में नमक कम हुआ है, लेकिन अब बन चुका है और दोबारा से ऊपर से नहीं डालूँगी क्योंकि उससे ना वो ऐसे बोलता है नुकसान करता है। तो आज तो ऐसे ही खिलाऊँगी, देखूँगी नेक्स्ट टाइम। और अगर गुड़ डालूँगी ना तो भी सोनू को पसंद नहीं आता है। तो जी खाना वाना खिला के बच्चों को सुला दिया था। अभी जी शाम का टाइम हो रहा है तो देख सकते हैं छोटू जो है अभी तक सोया नहीं पूरी तरह से और उसे भूख लग गई है, वापस से दूध पीने के लिए कैसा कर रहा था तो उसे मैं छेड़ रही थी, लेकिन है ना अभी मुझे उठना है और शाम की तैयारी करनी है। तो जी बच्चों को सुलाकर उठना है ना बहुत ही मुश्किल होता है, क्योंकि बच्चे कपड़े भी पकड़ लेते हैं और देखिए किस तरह चिपक के सोया है मेरी गरमाश के साथ में। अगर उठ गई मैं और अगर वो उठ गया तो फिर काम तो वैसे नहीं करने देगा। तो फाइनली मैं सही सलामत उठ पाई हूँ। और ये है रात की टाइम जहाँ पे मैंने बनाया उनके लिए रोटी और गुड़। रात को मैंने सब्जी वगैरह कुछ नहीं बनाया क्योंकि कुछ और काम कर रही थी, यानी कि बाहर गई थी मैं, इस वजह से सब्जी वगैरह नहीं बन पाया है मेरा। तो बच्चों ने जो है आज गुड़ से खाना खाया। तो देखिए छोटू का तो खाना हो चुका है कंप्लीट, लेकिन सोनू अभी भी नहीं खाया, कभी सो रहा है तो कभी क्या कर रहा है, तो वो कर रहा है बदमाशी। अब उसका खाना कंप्लीट होगा तभी जो है हमारा रात का काम कंप्लीट हो जाएगा। तो दोस्तों आज की वीडियो को इसी के साथ एंड करती हूँ, मिलती हूँ फिर किसी नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्ते, जय हिंद।